Bharat के अंदर bsnl सरकारी telecom कंपनी अपने फोर जी के ऊपर काफी जबरदस्त काम कर रहा है और bsnl कंपनी को एक और काम सौंपा गया है जो है bsnl का सैचुरेशन प्रोजेक्ट। सबसे पहले ये सैचुरेशन प्रोजेक्ट क्या है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि bsnl सैचुरेशन प्रोजेक्ट के अंदर सिर्फ बिहार राज्य के अंदर ग्यारह सौ ग्यारह फोर जी मोबाइल टावर को इंस्टॉल कर दिया है, जो काफ़ी बढ़िया बात है। दोस्तों आज के डेट के अंदर bsnl पूरे भारत के अंदर पचास हज़ार से भी ज़्यादा फोर जी मोबाइल टावर को इंस्टॉल कर लिया है। उसी के साथ bsnl सैचुरेशन प्रोजेक्ट के ऊपर भी काम कर रहा है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो के अंदर इसके बारे में पूरा डिटेल्स जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले bsnl का ये जो सैचुरेशन प्रोजेक्ट है इसके बारे में बात कर लेते हैं। नॉर्मली क्या है कि भारत एक काफ़ी बड़ा देश है और इस देश के हर एक जगह के अंदर टेलीकॉम सर्विस पहुंचना पॉसिबल नहीं है। Already private telecom company Bharat के छियानवे परसेंट ऐसे एरिया है जहां पर अपने नेटवर्क कनेक्टिविटी को पहुंचा दिया है, लेकिन ऐसे भी बहुत सारे जगह हैं जहां पर अभी तक कोई भी प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी कोई भी नेटवर्क को नहीं पहुंचाया था। तो ये सारे जगह के अंदर bsnl कंपनी अपने फोर जी नेटवर्क को एस्टेब्लिश कर रहा है और ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का नाम दिया गया है सैचुरेशन प्रोजेक्ट, जहां पर इससे पहले कोई भी टेलीकॉम कंपनी अपना कदम नहीं रखा था, अपने टू जी सर्विसेज को भी वहां पर प्रोवाइड नहीं कर रहा था। तो उस जगह के अंदर bsnl कंपनी अपने सैचुरेशन प्रोजेक्ट के तहत अपने फोर जी सर्विसेज को इंस्टॉल कर रहे हैं ताकि उस जगह के अंदर जो भी लोग रहते हैं उन्हें कनेक्टिविटी यहाँ पर मिल पाए। दोस्तों bsnl कंपनी के ये जो सैचुरेशन प्रोजेक्ट है इसके अंदर सबसे बड़ा फंडिंग जो मिल रहा है वो है यूएसओएफ यानी यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड। अब ये जो फंड है ये हर एक प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी अपने जो भी प्रॉफिट करते हैं उसका एक हिस्सा फाइव परसेंट हिस्सा जो है वो यूएसओएफ फंड के ऊपर हर महीने जमा करवाता है। तो ये जो फंड है इस फंड का इस्तेमाल करके bsnl उस जगह के अंदर अपने सर्विसेज को प्रोवाइड करेंगे जहां पर इससे पहले कोई भी नेटवर्क नहीं पहुंच पाया है। और आज के डेट के अंदर पूरे भारत की अगर मैं बात करता हूं तो पांच हज़ार से भी ज्यादा four G mobile tower B S N L उस जगह के अंदर इंस्टॉल किया अपने सैचुरेशन प्रोजेक्ट के तहत, जहां पर किसी भी प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी अभी तक अपने सर्विसेज को नहीं पहुंचा पाया है। तो उस जगह के अंदर अगर मैं बिहार की बात करता हूं तो बिहार के अंदर ग्यारह सौ ग्यारह four G mobile tower operational हो चुका है, जहां पर आज के डेट तक कोई भी टेलीकॉम कंपनी अपने सर्विसेज को नहीं पहुंच पाया है। और ये अचीवमेंट जो वो bsnl के लिए काफी बड़ा अचीवमेंट है। आने वाले टाइम के अंदर हर एक प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी को bsnl टक्कर देंगे। और रिसेंटली इंडियन मोबाइल कांग्रेस के अंदर bsnl कंपनी की तरफ से ये कंफर्म भी किया गया है कि ये जो bsnl कंपनी है ये आने वाले टाइम के अंदर अपने प्लान्स का प्राइस हाइक नहीं करेंगे। जो अनाउंसमेंट अपने आप में bsnl के लिए काफी बड़ा अनाउंसमेंट था, यानी जियो, एयरटेल, वोडाफोन आइडिया जैसे कंपनी को कड़ी टक्कर देने के लिए bsnl सामने निकल के आए हैं। साथ में bsnl जो यहाँ पर नेटवर्क यूज कर रहे हैं वो कंप्लीटली इंडिजिनियस टेक्नोलॉजी से बना हुआ नेटवर्क यूज कर रहे हैं, जहां पर T C S, Tata consultancy service, C dot I T I, ये सारे कंपनी मिलकर, ये सारे इंडियन कंपनी मिलकर अपने सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर की मदद से bsnl का फोर जी और फाइव जी सर्विस को लॉन्च कर रहा है। फाइव जी सर्विस दो हज़ार पच्चीस से आ जाएंगे, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन bsnl का ये जो अचीवमेंट है ये काफी बड़ा अचीवमेंट है जो bsnl कंपनी की तरफ से ऑफिशियली बता दिया गया है। पूरा डिटेल्स मैंने आपको बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए।
Thanks for watching, bye and take care. आपसे उससे मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।